हेलो एवरीवन, बिरासी अठहत्तर के पटना हाई कोर्ट से खारिज हो जाने के बाद अब काफ़ी लोगों का ये सवाल है कि ये जो ब्लाइंड फेडरेशन वाला जो केस है, क्या इसने भी STET को रोक रखा है या इस पर एग्जैक्ट जो है वो रियलिटी क्या है इस केस की। तो मैंने कई घंटों की मेहनत किया है, इसके केस के काफ़ी सारे डॉक्यूमेंट पढ़े, क्योंकि दो केस है ब्लाइंड फेडरेशन वाला, एक 2019 में दाखिल हुआ और एक 2020 में दाखिल हुआ, और इन दोनों केसेस के जो डॉक्यूमेंट उन सबको मैंने पढ़ा है और जो कुछ मैंने पाया इन इस ब्लाइंड फेडरेशन वाले केस पे उस वो उसको मैं आपके साथ यहाँ पर साझा करूँगा। क्योंकि बिरासी अठहत्तर खारिज हो गया, हो सकता है आगे आने वाले कुछ दिनों के अंदर पचासी बीस जो कि सिलेबस वाला केस है वो भी खारिज हो जाए, तो फिर ये वाला एक बहाना बच जाएगा। क्योंकि इसके बारे में अखबार में भी पीछे खबर आई थी आज से चार पाँच दिन पहले ही, जहाँ पर यह कहा गया था कि ब्लाइंड फेडरेशन वाले केस के कारण जो शिक्षक नियुक्ति की प्रक्रिया है उसको आगे नहीं बढ़ाया जा रहा है, ये किसी सरकारी अधिकारी का कहना था। पर अगर हम इस केस की रियलिटी देखेंगे तो वहाँ पर कुछ और है, और क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूं। सबसे पहले दो केस है, इस बात को आप समझें, ब्लाइंड फेडरेशन की तरफ से दो केस किया गया। अपने स्क्रीन के अपर मोस्ट कॉर्नर पे देखें, उनचास पचहत्तर एक केस नंबर है जो कि 2020 में दाखिल हुआ, और ये दूसरा केस है इक्यानवे उन्नीस, इक्यानवे उन्नीस और उनचास पचहत्तर, ये दो केस है। अब इन दोनों केसेस के मामले में जो भी प्रोसीडिंग है, कब दाखिल हुआ, कब इसमें क्या पॉइंट था, वो सारी बातें होंगी। तो वन बाय वन चलते हैं। सबसे पहले देखिए, ये अभी आपके सामने जो डॉक्यूमेंट है ये उन्हीं केसेस से लिया हुआ है। ये आपको मैं दिखा देता हूँ अच्छी तरह से। ये देखिए इक्यानवे उन्नीस का ये डॉक्यूमेंट है। सबसे यहाँ अपर लेफ्ट राइट साइड पे आप देखिए, जहाँ पर अभी मेरा कर्सर है वहाँ पर देखिए इक्यानवे उन्नीस केस नंबर और दाखिल हुआ 2019 में। इस मामले में कोर्ट में देखिए क्या बात हुई है, काफ़ी कुछ लिखा हुआ है पर जो रिलेवेंट है उसी को हम लोग पढ़ेंगे। जहां पर अभी मेरा कर्सर है वहीं पर से पढ़ते हैं। Shri Rungta, learned senior counsel for the petitioner, contends that the state has not taken any action for identifying the vacancies from the year 1996 onwards and has also not taken any steps for filling up backlog thereof. 1996 के बाद से, और ये पर्टिकुलरली कोई टीचर बहाली की बात नहीं हो रही, उन्नीस सौ इसमें जो पिटिशनर है उनका कहना था कि बिहार सरकार ने 1996 के बाद से जो इनको जो डिसेबल लोग हैं, इनको जो सीट जाना था, इनकी जो रिजर्वेशन बनती है उसको आइडेंटिफाई भी नहीं किया है और शायद उस पर कार्रवाई भी नहीं, उसको जो भरना चाहिए था उस तरह से भरा भी नहीं गया है। और उसके नीचे कुछ कोर्ट के जो आदेश थे उसका हवाला दिया गया है, कुछ कानूनों के कानूनों के हवाले दिए गए हैं, पर ये यहाँ पर मुद्दे की बात थी। इसके अलावा भी अगर आप डॉक्यूमेंट में देखें तो पर्टिकुलरली टीचर पर फोकस नहीं किया गया है। पर इस केस की जो टाइमिंग थी, इसके अलावा मैं दूसरा केस का आपको दिखाता हूँ। ये भी देखिए, ये उनचास पर पीछे जो मैंने आपको दिखाया वो इक्यानवे उन्नीस का था और ये उनचास पचहत्तर है, ये 2020 वाला केस है।
इसको भी आप चाहें तो आप हाई कोर्ट की वेबसाइट से अच्छी तरह से पढ़ सकते हैं, पर मामला सभी जगह एक ही है। इस केस की अगर आप हिस्ट्री देखें, ये देखिए 24 अप्रैल 2019, सबसे राइट साइड पे देखें, ऊपर के कॉर्नर पे देखें, 24 अप्रैल 2019 को ये फाइल होता है। उसके बाद कब कब इसकी सुनवाई होती है, सारे डेट आपको दिख रहे हैं। आज इस तरह से करते करते ये 29 जनवरी 2021 को, मतलब तकरीबन दो साल होने को आया। और इन दोनों ही मामले में सबसे पहले एक बात को ध्यान रखें कि इन दोनों ही मामले में अदालत अभी किसी नतीजे पर नहीं पहुंच पाई है, दोनों का जो स्टेटस है वो पेंडिंग है। और सबसे अजीब बात ये सुने कि इन दोनों ही मामले में जितना भी मैंने कोर्ट का डॉक्यूमेंट पढ़ा हाई कोर्ट की वेबसाइट से निकाल निकाल के, कहीं भी इस केस के मामले में हाई कोर्ट ने स्टे नहीं लगाया है पूरे प्रोसेस पे, जबकि अखबारों में कुछ और छपा था, उनकी बात छोड़ें, लेकिन पीछे भी जब जब केस हुआ, चाहे बिरासी अठहत्तर हुआ या पचासी बीस हुआ, मैंने हाई कोर्ट की वेबसाइट से डॉक्यूमेंट निकाल करके उसको पढ़ा है, उसमें जो कुछ लिखा हुआ था उसको एलेबोरेट किया है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखें, यहाँ पर भी मैंने वैसा ही किया, तो मैंने कहीं पर यह वर्ड नहीं पाया कि high court is putting stay on the process of teacher recruitment, ऐसा कुछ भी कहीं नहीं लिखा हुआ है। हाँ, कई बार सवाल से नोटिस भेजा गया है, अगर इसमें आप नोटिस देखेंगे तो हर एक ज़िला के ज़िला जो शिक्षा पदाधिकारी हैं उनको भी नोटिस गया है एक केस में। मैंने इसको इस वाले केस में I think उनचास पचहत्तर के मामले में अगर आप देखें, देखिए यहाँ पे district education officer Gopalganj, Jamui, Jehanabad, इन सभी को नोटिस गया है। तो कुल मिलाए कहने का मतलब ये केस है पुराना, एक एक साल पुराना, एक दो साल पुराना, अभी भी अंडर वे है, अंडर ट्रायल है, ये अभी केस चल रहा है, इसकी सुनवाई अभी होगी आगे चल करके। कोई स्टे नहीं लगा है इन केसेस के माध्यम से, चाहे तो आप डॉक्यूमेंट निकाल करके पढ़ के देख लें। हाँ, सरकार से ज़रूर जवाब तलब किया गया था कि आपने जो रिजर्वेशन इनका बनता वो क्यों नहीं दिया गया, क्योंकि जिसका जो कानूनी अधिकार है वो दिया जाना चाहिए था, पर स्टे की बात कहीं नहीं है। तो कुल मिला के कहने का मतलब ये है कि पर्टिकुलरली मैं STET की बात कर रहा हूँ, तो एक बिरासी अठहत्तर अठहत्तर जिसने एक इनडायरेक्ट वे में पूरा जो प्रोसेस था उस पर स्टे लगा दिया गया था, क्योंकि बिरासी अठहत्तर के मामले में कोर्ट ने कहा था the result should abide by the judgement of court. अब ये जो सारा प्रोसेस होता है बोर्ड का, ये लोग थर्ड पार्टी को देते हैं कि आप सारा डेटा को कंपाइल करो, उसका Result निकालो। अभी एक बार किसी को इन्होंने दे दिया टेंडर निकाल के प्रोजेक्ट किसी को दे दिया, अब बाद में फिर से इनको मॉडिफाई करना पड़ेगा अगर मान लीजिए कोर्ट का कोई Result आता, हालांकि वो केस डिस्पोज हो गया, लेकिन अगर आता तो फिर बोर्ड के लिए बहुत मुसीबत वाली बात है, क्योंकि बोर्ड के पास जो इन हाउस स्टाफ है, जो उनका अपना स्टाफ है, वो इतना कैपेबल नहीं है।
कि वो उस तरह से डेटा को टेक्निकली हैंडल करेगा, तो बोर्ड का काम बढ़ जाता। तो बोर्ड इनडायरेक्टली उस जो बिरासी अठहत्तर था उसने स्टे लगा दिया था, भले स्टे वर्ड नहीं यूज़ किया गया था, अबाइड किया गया था, तो वो केस चला गया। अभी पचासी बीस है, अभी इस मामले में देखना अब टाइम बताएगा अगले कुछ दिन के बाद इस केस का क्या होता है। लेकिन ये जो केस है, ब्लाइंड वाला जो केस है, इसमें सरकार चाहे तो जल्दी से इनको आरक्षण जो भी इनका बनता है उस तरह से दे करके और इनको मामला को रफा दफा किया जा सकता है। अब बात है कि पीछे जितनी रिक्रूटमेंट हुई उसमें क्या किया जाए, तो वो सरकार को देखना कि सरकार कैसे हैंडल की करेगी, क्योंकि इसमें पीछे की रिक्रूटमेंट की भी सारी बात हुई है इस केस के डॉक्यूमेंट्स को अगर आप पढ़ें तो। कुल मिलाए कहने का मतलब है कि आप जो ब्लाइंड फेडरेशन वाला जो केस है इसको आप उस तरह से मतलब विलीफाई करना या इसको उस तरह से विलन समझना जो कि पचासी बीस ने किया या बयासी अठहत्तर ने किया, ये वैसा नहीं है। अखबार जो मर्जी लिखना चाहे लिखे, इस केस के सारे डॉक्यूमेंट आप पढ़ सकते हैं। देखिए यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट हैं, ये सात आठ डॉक्यूमेंट है, व्यू व्यू जितने भी हैं हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर आप इसको क्लिक करके पढ़ें, कहीं भी आपको स्टे वर्ड इस तरह का दिखेगा नहीं। तो कहने का ये मतलब है कि ये केस विलन नहीं है, अब बस एक बचा है पचासी बीस, उम्मीद है कि अगले कुछ दिनों में वो भी निकल जाएगा। और उसके बाद अगर इस केस का बहाना बनाया जाता है सरकार के द्वारा या अधिकारियों के द्वारा कि अभी हमारे पास ब्लाइंड फेडरेशन वाला केस है, तो इस तरह के बहुत सारे केस हैं। एक गया ज़िला स्कूल का भी केस है जिसमें काफ़ी सारे कैंडिडेट को दोबारा एग्ज़ाम नहीं देने दिया गया है, और भी कई सारे केस पड़े हुए हैं। तो इस तरह से केसेस का अगर बहाना बनेगा तो फिर बहुत सारे केस हैं, पर केस वही इंपॉर्टेंट है जिसने स्टे लगवाया था। एक बार स्टे हटता है तो फिर इस तरह के केसेस को तरजीह या अहमियत नहीं देना चाहिए बोर्ड को, अगर बोर्ड अपना काम ईमानदारी से करे तो। तो ब्लाइंड फेडरेशन का जहाँ तक सवाल है तो बस इनको जो सीट बनता है उसको दें, और जो अगला जो अगले कुछ दिन में उम्मीद है कि स्टे हटेगा उसके बाद जल्दी से जल्दी Result निकाला जाए, अदरवाइज़ हो सकता है कोई फिर बीच में आ जाए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए इसको आप विलन ना समझें। जो ब्लाइंड फेडरेशन वाला जो केस है इसको आप विलन ना समझें, इसमें ऐसा मुझे कुछ भी नहीं दिखा। मैंने घंटों लगा करके इसके डॉक्यूमेंट को पढ़ा और समझा है। आप भी चाहें, मैंने आपको केस नंबर दोनों बता दिया, आप भी चाहें इसको अच्छी तरह से देख सकते हैं। केस नंबर एक बार मैं फिर से बोल देता हूँ वीडियो खत्म करने से पहले, उनचास पचहत्तर दो हज़ार बीस में ये केस फाइल हुआ था और इक्यानवे, अभी आप देखिए अपर, अपर लेफ्ट कॉर्नर पे आप देखिए, लेफ्ट साइड पे दिख रहा होगा, और ये दूसरा वाला केस है इक्यानवे उन्नीस दो हज़ार उन्नीस, ये दो केस है, इसको आप चाहें तो आप देख सकते हैं। इन दोनों केसेस में वैसा कुछ भी नहीं दिखा जो कि बाकी जो एक खारिज हुआ एक खारिज होने के उनमें था। तो इस केस को उस तरह से विलीफाई करना जैसे कि मीडिया में पीछे लिखा हुआ था वो गलत था। ये केस अड़चन लगाने वाला केस नहीं है। इस मामले में जो भी प्रोसीडिंग होगी वो सरकारी वकील टाइम टाइम पर आते रहेंगे, बोर्ड के लोग टाइम टाइम पर आते रहेंगे, पर इस प्रोसेस, इस केस ने अपनी जो टीचर रिक्रूटमेंट की जो प्रोसेस है उस पर स्टे नहीं लगाया है। इसलिए उम्मीद है कि जैसे ही पचासी बीस से स्टे हटे, अगर बोर्ड एक्टिव होगा, अगर सरकार की जो इरा, सरकार का जो इरादा है वो नेक होगा तो आगे बढ़ जाना चाहिए, Result की तरफ बढ़ जाना चाहिए और जितना जल्दी Result निकले उतना सही है। पचासी बीस जैसे ही Result, जैसे उस केस का मामला डन होता है वैसे ही Result लाने के लिए प्रेशर बनाना शुरू करेंगे। तो अभी के लिए इतना ही था। आप भी चाहें तो इन डॉक्यूमेंट्स को पढ़ सकते हैं। आगे कोई भी खबर आती है stet से जुड़ी हुई तो आपको अपडेट करेंगे। कल के दिन में मैथ वाले बहुत सारी एंट्री आई है अपने जिन लोगों ने वो कट ऑफ का सर्वे के लिए पार्टिसिपेट किया है, तो मैं किसी दिन मैथ वाला सर्वे एक बार फिर से दिखाऊंगा, क्योंकि वो उस पर काफ़ी लोगों की नज़र लगी, नज़र होगी कि उसमें तो तकरीबन आधे लोग जो हैं वो फेल कर रहे थे जो पीछे का डेटा था उसके हिसाब से। तो अभी क्या हिसाब किताब है तो मैथ वाला भी दिखाऊंगा, और भी कई सब्जेक्ट का है, सोशल साइंस का है, कंप्यूटर साइंस का है। अगर ऐसा लगा कि Result आने वाला है तो एक बार मैं सभी सब्जेक्ट का दिखाऊंगा ज़रूर फिर से सर्वे निकाल करके। पर अभी के लिए इतना ही। आगे कोई भी खबर आती है stet से जुड़ी हुई तो आपको अपडेट ज़रूर करेंगे। Thank you.